नमस्कार बच्चों, आज मैं उड़ान कहानी से संबंधित जो प्रश्न है उसके उत्तर लेकर आई हूँ इस वीडियो में। प्रश्नों के उत्तर मैं पढ़कर आप लोगों को समझाने वाली हूँ। आप लोग ठीक तरीके से उसे समझें, याद करें और हिंदी लिटरेचर की कॉपी में उसे अच्छे तरीके से कॉपी करने की कोशिश करें। तो क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर मैं आप लोगों के लिए लिख कर लाई हूँ, जिसे मैं पढ़कर बता रही हूँ। ध्यान से सुने आप लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। तो यहाँ पे पाँच क्वेश्चन हैं जिनका आंसर बहुत संक्षिप्त में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, परी कौन थी? परी एक आठ साल की लड़की थी। प्रश्न नंबर ख, परी को कौन बड़े प्यारे लगते थे? चिड़िया के कोमल मासूम बच्चे परी को बहुत ही प्यारे लगते थे। परी देर रात तक क्या करती थी? परी देर रात तक उस चूजे के बारे में सोचती रही जो अंडा के खोल टूटने के बाद भी बाहर नहीं निकल पाया था। नंबर घ, परी चूजे की हालत का दोषी किसे मानती है? परी चूजे की हालत हालत का दोषी खुद को मानती है। क्वेश्चन नंबर अंग, परी को कौन सी बात समझ में आ गई थी? आंसर, परी को यह बात समझ में आ गई थी कि जीवन में सफलता की उड़ान भरने के लिए जीवन की सभी रुकावटों को खुद ही पार करना पड़ता है, स्वयं ही उसे पार करना पड़ता है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, जो संक्षिप्त नहीं है, इसे थोड़ा विस्तार के साथ लिखना होगा, इसका आंसर थोड़ा लॉन्ग आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर क, परी बगिया में सॉरी परी बगिया किस काम से गई थी, वहाँ उसने क्या देखा? इसमें दो क्वेश्चन है, ठीक है। परी बगिया में अपनी माँ के लिए पूजा के फूल लाने गई थी, जहाँ उसने एक पुराने पेड़ के कोटर में कुछ चूजों को देखा जो मुंह खोले ची ची कर रहे थे। प्रश्न नंबर ख, परी के मन में शंकाएं क्यों उठने लगी? परी के मन में शंकाएं उठने लगी जब वह टूटे हुए अंडे को देखती है, लेकिन उसमें से चूजा बाहर नहीं निकल पाता है, इसलिए उसके मन में संदेह शंकाएं पैदा होने लगी। प्रश्न नंबर ग, परी व्याकुल क्यों हुई?
परी इसीलिए व्याकुल हुई कि माँ के आने के बाद दूसरे बच्चे मुँह खोलकर दाना चुगने के लिए बेचैन हो जाते थे। वहीं एक चूजा चुपचाप पड़ा रहता था, वह न उड़ता था और न चींची करता था। प्रश्न नंबर घ, अब कुछ नहीं हो सकता ऐसा परी ने क्यों कहा? आंसर, अब कुछ नहीं हो सकता। परी ने चूजे की हालत को देखते हुए ऐसा कहा, क्योंकि चूजा उसकी गलती के कारण अपाहिज हो गया था, जिसके कारण उसे बहुत अफसोस होता है। वो चूजा को देखती है और उसके हालत की जिम्मेदार वो खुद को समझती है। तो ये थी उड़ान चैप्टर के क्वेश्चन आंसर, जिसे आप लोगों को अच्छे से याद करना है, कॉपी करना है और पढ़ाई करनी है। तब तक के लिए नमः शिवाय, घर पे रहे, सुरक्षित रहें, ठीक से पढ़ाई करें।